तो बताओ सर, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? आम बजट को रेल बजट से कब अलग किया गया? 1924। आप बताइए। 1921 में अलग किया गया। कब दोनों को फिर साथ में रखा गया? 2017 में। एक्टवर्थ कमेटी 21 हो जाएगा वो, है ना। टेन्योर प्रणाली जो है वो किसके द्वारा शुरू की गई? किसके द्वारा? कर्जन के द्वारा। और जो पोर्टफोलियो सिस्टम है वो किसके द्वारा शुरू किया गया? पोर्टफोलियो व्यवस्था किसके द्वारा शुरू की गई? बोलिए जल्दी बोलो, ये तो बोल चुके, इनका तो मैंने सुना, आप बताओ जल्दी। कॉर्नवालिस पोर्टफोलियो सिस्टम कैनिंग कब शुरू हुई? गलत, करेक्ट, ठीक है। डिविजनल कमिश्नर का जो पद है ये कब बनाया गया? संभागीय कमिश्नर या संभागीय आयुक्त का ये पद है, किसने और किस वर्ष बनाया? बोलिए। देखो मैंने कल ही कहा था कि कल आने से पहले आप इसको याद करके आइएगा, अन्यथा कोई कुछ नहीं कर सकता। और वही स्थिति, डिविजनल कमिश्नर का पद ईयर बताओ या फिर किसके समय, कौन सा गवर्नर जनरल या वाइसराय था उसके द्वारा बनाया गया, ये तो महत्वपूर्ण बातें हैं ना श्रीमान। विलियम बेंटिक ने बनाया था। डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर यानी जिला कलेक्टर का पद किसके द्वारा बनाया गया? बोलिए। नहीं, याद नहीं करा ना। वारेन हेस्टिंग्स 1772 में। भारत का पहला नगर निगम म्युनिसिपल कॉरपोरेशन कौन सा है? मद्रास। कब बना? 1687 में। यहां तक चीजें रट लेना चाहिए आपको, कल सारे एक्ट बताए थे। अब आगे बढ़ते हैं, इसके आगे के हम अपने सिलेबस पर, है ना, आपको देखने को मिलेगा सिलेबस यूनिट नंबर 6 जो है ये भारत शासन अधिनियम 19 और 1935, इसके अलावा जो अन्य अधिनियम थे वो हम पूरे कर चुके हैं। अब संविधान सभा की बात करेंगे और उसके बाद धीरे धीरे क्रम से आगे बढ़ेंगे। तो भारत में संविधान सभा बनी, संविधान सभा जो थी उसके चुनाव हुए, <clears throat> ये संविधान सभा बनाई गई थी, तो इसके लिए कैबिनेट मिशन आता है ब्रिटेन से। इस कैबिनेट मिशन ने सिफारिश की थी कि हम आपको सत्ता ट्रांसफर कर रहे हैं, आप अपने लिए संविधान बनाने के लिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना लो।
तो अब इसके लिए जो चुनाव थे, ये चुनाव इनडायरेक्ट होते हैं, डायरेक्ट चुनाव नहीं थे जैसे कि अभी होते हैं ना। आज का न्यूज़पेपर पढ़ा या कल की न्यूज़ सुनी, बताओ क्या परिवर्तन हुआ हमारे देश में? अचानक से मुझे चुनाव से याद आ गया, एनसीपी, सीपीआई, शरद पवार की एनसीपी है, और टीएमसी, तृणमूल कांग्रेस, ये तीन राष्ट्रीय स्तर की पार्टियां थीं। अब राष्ट्रीय स्तर की पार्टियां नहीं रही और एक नई पार्टी को दर्जा मिल गया, वो पहले ही मिल चुका था। <clears throat> ठीक, अब ये जो चुनाव हुए उस चुनाव में जो सदस्य संख्या थी उसमें आप कुछ के याद कर सकते हो, क्योंकि अगर आप पॉलिटी के पेपर क्वेश्चन देखोगे प्रीवियस तो आपको याद आएगा कि बहुत ही अच्छे स्टैंडर्ड के लेवल के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं MPPSC की प्री में। इसके लिए वेयर एक्ट भी पढ़ना पड़ता है हमें, लक्ष्मीकांत भी पढ़नी पड़ती है, और उसके बाद भी कई सारे क्वेश्चन नहीं बनेंगे। तो इसलिए कोशिश करो कि इन सारी चीज़ों को मेमोराइज कर लो, रट लो। कांग्रेस के 208 सदस्य थे, मुस्लिम लीग के 73 थे। कांग्रेस 208, मुस्लिम लीग 73। सबसे बड़ी बात यही, मुस्लिम लीग के पेट में दर्द हो गया तो उसने दंगे फसाद शुरू कराए होंगे, है ना। <clears throat> तो ये प्रमुख हो जाते हैं। इसके अलावा यूनियनिस्ट मुस्लिम को एक, अनुसूचित जातियां, वो इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। स्वतंत्र जो सदस्य थे उनकी संख्या 8 थी। प्रश्न का नेचर समझे तो ऐसे प्रश्न भी पूछे गए हैं कि बताओ संविधान जो सभा थी कितनी महिला सदस्य थी, है ना, इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछे गए। अब मुस्लिम लीग की स्थिति कमजोर थी, 73 सदस्य थे, इसलिए उसने क्या कर दिया, इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का बहिष्कार कर दिया। यानी अंगूर कैसे हैं, खट्टे। ये अंगूर खट्टे वाली बात, ये कहानी, ये कहावत निकली है ना, किसने कहा अंगूर खट्टे हैं? <clears throat> लोमड़ी थी एक, तो उसको भूख लगती है, अंगूर जो थे ऊंचाई पर लटक रहे थे, उसने काफी प्रयास किया, उस तक वो पहुंच नहीं पाई, तो उसने ये कहना शुरू कर दिया कि मुझे नहीं खाने, वो तो खट्टे हैं। तो कहने का अर्थ यही स्थिति मुस्लिम लीग की थी कि स्थिति कमजोर थी, तो उसने ये प्रचारित कर दिया कि ये अंगूर तो खट्टे हैं, यानी हम इस संविधान सभा का बहिष्कार करते हैं। ठीक 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा का पहला अधिवेशन आयोजित किया जाता है, मुस्लिम लीग उसमें भाग नहीं लेती है। अब ये जो संविधान सभा है इसके अलग-अलग चरण थे, चरण से इतने ज़्यादा क्वेश्चन तो नहीं आते, फिर भी हम ये तीन चरणों की बात देख लेते हैं कि पहले संविधान सभा का निर्माण कैबिनेट मिशन की योजना के आधार पर हुआ था। कैबिनेट मिशन में 3 सदस्य थे, चेयरमैन का नाम है पैथिक लॉरेंस और 2 अन्य सदस्यों का नाम है Stafford Cripps, A B Alexander. Very good. सदस्य संख्या संविधान सभा में कितनी होगी? 389 होगी। कोशिश की गई थी कि जनसंख्या के हिसाब से सदस्य रखे जाएं, लेकिन ऐसा पूरी तरीके से नहीं हुआ। अब ये तीन सौ नवासी सदस्यों की संख्या निर्धारित की गई। मुस्लिम लीग ने संविधान सभा का कर दिया बहिष्कार। तब ये स्थिति निर्मित हो गई कि अब इस देश का विभाजन करना पड़ेगा। माउंटबेटन के द्वारा जो एक अनाउंसमेंट किया गया उसे हम थर्ड जून अनाउंसमेंट के नाम से जानते हैं, तीन जून घोषणा पत्र के नाम से जाना जाता है। यानी यहाँ भारत और पाकिस्तान का विभाजन होगा। <clears throat> जब भारत पाकिस्तान का विभाजन होगा तो स्वाभाविक है संविधान सभा का भी विभाजन होगा। यानी संविधान सभा का अब पुनर्गठन, रीऑर्गेनाइजेशन, रिफॉर्मेशन किया जाएगा। ठीक, तीसरा चरण संविधान सभा का मान लेते हैं कि जो देसी रियासतें थीं जिन पर ब्रिटिशर्स की अभी हुकूमत नहीं थी या ब्रिटिशर्स प्रत्यक्ष रूप से उनको अपने अधिकार में नहीं ले पाए थे ना, तो उनके प्रतिनिधि भी उसमें आते हैं, लेकिन हैदराबाद के जो प्रतिनिधि थे वो सम्मिलित नहीं हुए। <clears throat> अब देखना, संविधान सभा की कुछ डेट याद कर लेंगे, पूछी जा सकती है कि जो उसके तीन चरण थे वो तीन चरण संविधान सभा की ये डेट है, आप याद कर लेना। पहला 6 दिसंबर 1946 से 14 अगस्त 47 तक चला, दूसरा 15 अगस्त 47 से 26 नवंबर 1949, ये संविधान जब बनके तैयार हो गया, और तीसरा चरण जो है 27 नवंबर 1949 से लेके मार्च 1952, यानी इलेक्शन हुए थे वहां तक मान लेते हैं। 9 दिसंबर <clears throat> 1946 को क्या होता है, संविधान सभा की पहली बैठक आयोजित की जाती है। और कहाँ आयोजित की गई, जो संसद भवन अभी है ना, तो उसका एक केंद्रीय कक्ष है, है ना, वो केंद्रीय कक्ष में आज भी लोकसभा और राज्यसभा दोनों के मेंबर एक साथ बैठते हैं। इस संविधान सभा के सबसे बुजुर्ग और आदरणीय जो व्यक्ति थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, उन्हें इस संविधान सभा का बना दिया चेयरमैन अस्थायी रूप से, कि जब हम अपनी व्यवस्था कर लेंगे तब तक ये महोदय चेयरमैन रहेंगे। ठीक है, ये बुजुर्ग भी थे, बीमार भी थे, तो फिर 11 दिसंबर को दूसरी बैठक आयोजित की गई और संविधान सभा ने अपना स्थायी अध्यक्ष चुन लिया, और वो थे भारत के पहले राष्ट्रपति बनने वाले व्यक्ति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बिहार से संबंधित थे। अब इस संविधान सभा ने अपना एक संवैधानिक सलाहकार भी नियुक्त किया, कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर, उनका नाम है डॉक्टर वी एन राव। ये बहुत महत्वपूर्ण विद्वान व्यक्ति थे ये।
अब संविधान सभा बन गई, संविधान सभा का पुनर्गठन भी हो गया, पाकिस्तान के लिए अलग चली गई, भारत की अलग रह गई, भारत के अध्यक्ष ये हो गए, संवैधानिक सलाहकार ये हो गए। संविधान सभा क्या कार्य करेगी, इनका उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, इसको लेकर के मिस्टर जवाहरलाल नेहरू ने ऑब्जेक्टिव प्रपोजल या उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया। कब किया ये याद रखेंगे, 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत किया। और संविधान सभा ने इसे कब अनुमति दी वो डेट अलग आ जाती है, अभी हम उस डेट पर भी आ जाएंगे। 13 दिसंबर 1946 को मिस्टर जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया, जिस पर विचार विमर्श 19 दिसंबर तक चला। ठीक है, अब देखना, अब हम संविधान पर आ जाते हैं कि संविधान कब बना। इसको जो है ऑब्जेक्टिव प्रपोजल को कब स्वीकृति मिली है वो याद कर लेना, मेरे पास डेट इसमें नहीं है तो लिखना पड़ेगी, जरूरी है। 13 दिसंबर, 22 जनवरी को संविधान सभा ने अपना लिया था ना। <clears throat> ठीक, अब संविधान सभा क्या कार्य करेगी, संविधान बनाएगी, संविधान क्यों आवश्यक है, तो भारत की थोड़ी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर नजर दौड़ाते हैं कि जब अंग्रेजों ने शासन किया उसके पहले अलग अलग प्रकार के राज परिवार, राज सत्ताएं हुआ करती थी, यानी राजशाही थी। राजशाही में क्या होता है कि एक तरफ राजा होता है और दूसरी तरफ होती है प्रजा। राजा और प्रजा, यानी प्रजा राजा को अपना स्वामी मान लेती है, उसके कोई अधिकार नहीं होते, कोई उसके राइट्स नहीं होते। वो स्थिति बदल दी जाती है, आधुनिक दौर में प्रवेश कर जाते हैं, तो ये मान लिया गया कि अब जनता को अधिकार देना पड़ेंगे, कोई राजा नहीं रहेगा, बल्कि क्या रहेगा, जनता के चुने हुए प्रतिनिधि होंगे। तो उसके लिए आवश्यक होता है संविधान। तो संविधान सुप्रीम लॉ ऑफ नेशन, किसी भी देश का जो सबसे बड़ा कानून होगा उसे संविधान कहते हैं। कानून का मतलब होता है कि उसके प्रावधानों का पालन करना अनिवार्य है, अगर नहीं करेंगे तो उसके लिए हमें दंड मिलेगा। वो दंड अलग-अलग प्रकार का हो सकता है, आर्थिक भी हो सकता है और कारागार में भी भेजा जा सकता है। ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशन क्या हो गया, सुप्रीम लॉ, सबसे बड़ा कानून, और ऐसा कानून जिसके आधार पर भारत की प्रशासनिक व्यवस्था संचालित की जाएगी। ठीक है ना, तो ऐसे करके अब संविधान की बात आती है। संविधान देश के लिए बनाया जा रहा है, राज्यों के लिए बनाया जा रहा है, पंचायतों के लिए बनाया जा रहा है। तो अब इसमें शब्द आता है राज्य, पॉलिटी के अंतर्गत।
Polity में राज्य, एक तो हम जैसे मध्य प्रदेश राज्य है, उत्तर प्रदेश राज्य है, इस संदर्भ में भी देखते हैं, लेकिन इसको दूसरे संदर्भ में जब हम देखते हैं तो राज्य को समझ लो आप राष्ट्र, नेशन के संदर्भ में देखते हैं। कोई राष्ट्र है या नहीं, इसके लिए अनिवार्य तत्व यानी एसेंशियल एलिमेंट होते हैं चार। वो कौन कौन से चार एसेंशियल एलिमेंट होते हैं वो यहाँ पर लिखे हुए हैं। पहला आता है भौगोलिक क्षेत्र, जियोग्राफिकल एरिया। अगर कहीं कोई देश होगा तो देश होने के लिए उसके पास लैंड पार्ट होना चाहिए, जमीन होगी। पानी में, हवा में कोई देश नहीं माना जाता। अब भौगोलिक क्षेत्र है तो उस भौगोलिक क्षेत्र पर निवास करने वाले लोग होना चाहिए, यानी वहां की पॉपुलेशन, दूसरा अनिवार्य तत्व। और तीसरा अनिवार्य तत्व हो जाता है कि उन पॉपुलेशन पर, उस जगह पर सरकार होना चाहिए, गवर्नमेंट होना चाहिए। और वो गवर्नमेंट कैसी रहेगी? उस गवर्नमेंट का होना चाहिए सोवरेन, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, यानी ये सरकार अपने आंतरिक और बाह्य दोनों ही प्रकार के मामलों में स्वयं डिसीजन लेगी। इसे किसी अन्य देश से, अन्य सरकारों से पूछना नहीं पड़ेगा, दबाव में काम नहीं करेगा। जब ये चारों पॉइंट उपस्थित होते हैं तब उसे कहा जाता है राज्य या राष्ट्र। इन चार में से एक को भी बाहर कर देंगे तो वो राष्ट्र या राज्य नहीं होता है। संविधान बनाया जा रहा है राष्ट्र के लिए। अब इसमें सरकार शब्द जो आया, गवर्नमेंट जो शब्द आया, <clears throat> तो सरकार के होते हैं तीन अंग। वो कौन कौन से तीन अंग होते हैं? पहला आता है विधायिका, लेजिस्लेचर, दूसरा आता है कार्यपालिका, एग्जीक्यूटिव बॉडी, और तीसरा आता है न्यायपालिका, जुडिशियरी। विधायिका ये काम करेगी विधान बनाने का, विधान बनाने का या लॉ, कानून बनाने का। तो हमारे देश में कानून बनाने का अधिकार संसद को प्राप्त है और राज्यों में राज्य के विधानमंडल को प्राप्त है। तो इनको हम कहते हैं विधायिका, यानी संसद के सदस्य क्या कहलाते हैं? विधायिका के सदस्य कहलाते हैं ना, जैसे सांसद बोलते हैं, बट वो विधायिका। अब कार्यपालिका ये वह बॉडी होती है जो बने हुए कानूनों के हिसाब से कार्य करेगी, या ऐसा कह सकते हैं कि कानून को क्रियान्वित करना, एग्जीक्यूशन का काम जो है वो कार्यपालिका करती है। तो कार्यपालिका के अंतर्गत हम किसे रख सकते हैं? कौन कानूनों का क्रियान्वयन करता है? मिनिस्टर और प्रशासनिक अधिकारी। यानी एक तरफ इसमें राजनीतिक भी आएगा और प्लस इसमें प्रशासनिक भी आएगा।
तीसरा आता है जिसे कहा जाता है न्यायपालिका, ज्यूडिशियरी। तो ज्यूडिशियरी क्या करेगी? ज्यूडिशियरी का कार्य होता है कि यदि किसी के साथ अन्याय हुआ है, कानून गलत बन गया है, कानून का क्रियान्वयन गलत ढंग से हुआ है, तो उसको रिजॉल्व करे या विवादों को रिजॉल्व करे, ये कार्य करती है न्यायपालिका। ये तीनों ही पिलर हैं सरकार के या तीनों ही अंग हैं सरकार के। लोक प्रशासन में मुख्य परीक्षा में जब पढ़ते हैं तो सरकार <clears throat> यानी प्रशासन, लोक प्रशासन शब्द आता है, तो सरकार का वह अंग जो सबसे ज्यादा जनता के संपर्क में आता है वो है कार्यपालिका। आगे बढ़े, अब हमारी जो सरकार है वो कैसी है? लोकतंत्रात्मक है। पहले राजशाही होती थी, अब राजा और रजवाड़ों का कार्य खत्म हो गया, अब कैसी है? डेमोक्रेसी है। तो डेमोक्रेसी क्या है, लोकतंत्र क्या होता है, उसको अब्राहिम लिंकन के कोटेशन से सबने रटवाया और सबको याद हो गया कि government of the people, by the people and for the people, जनता का जनता के लिए जनता द्वारा शासन, वो क्या होता है उसको कह देते हैं डेमोक्रेसी, बड़े सरल शब्दों में। दूसरे तौर पर अगर इसको हम और डिटेल में चलेंगे तो लोकतंत्र सिर्फ ये नहीं होता है, इससे कहीं अधिक होता है लोकतंत्र। <clears throat> लोकतंत्र को एक तरफ राजनीतिक रूप में देखें तो ये बहुत ही संकुचित सोच है, नैरो थॉट है, और अगर इसको हम जीवन प्रणाली के अंग के रूप में देखते हैं तो ये ब्रॉड व्यू के रूप में आता है। अब लोकतंत्र को डिफाइन कीजिए, लोकतंत्र को परिभाषित कीजिए, मुख्य परीक्षा का पॉइंट होता है, पीटी का नहीं होता है, इसलिए हम अपने आप को यहीं पर रोक देंगे कि हाँ, लोकतंत्र जनता के चुने हुए प्रतिनिधियों के द्वारा संचालित व्यवस्था। लोकतंत्र भी दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से दो प्रकार? एक कहते हैं प्रत्यक्ष यानी डायरेक्ट डेमोक्रेसी, दूसरा आता है जिसे कहा जाता है अप्रत्यक्ष यानी कि इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष में अंतर पता होना चाहिए। पॉलिटी पढ़ाने वालों से पूछो ना कि बताओ डायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या है, तो वो भी उल्टा सीधा ही बताते हैं, 99% उल्टा ही जवाब देते हैं। अब आप ऐसा जवाब मत देना, प्रत्यक्ष लोकतंत्र तभी माना जाएगा जब उसमें ये चार आगे आने वाली शर्तें पूरी करता हो। पहली जिसमें लिखा है रेफरेंडम यानी जनमत संग्रह। जनमत संग्रह का मतलब है कि कानून बनाते समय जनता की राय ली जाती है, तब कानून बनाए जाते हैं। ये व्यवस्था जिन देशों में होगी उसको हम लोकतंत्र बोलेंगे। हमारे देश में कानून बनाते समय कोई जनता से राय नहीं ली जाती है।
इसलिए हम हैं तो डेमोक्रेटिक, लेकिन डायरेक्ट डेमोक्रेसी वाले देश नहीं है। अमेरिका में भी कानून बनाते समय जनता से कोई राय नहीं ली जाती है, तो इसका मतलब अमेरिका भी डेमोक्रेसी रखता है लेकिन डायरेक्ट डेमोक्रेसी नहीं है। <clears throat> कुछ उदाहरण है, नीदरलैंड हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, नॉर्वे हो गया, इनके यहाँ ऐसा होता है। तो सिर्फ एक शर्त से लोकतंत्र डायरेक्ट नहीं बनेगा, दूसरी शर्त आती है जिसे कहते हैं प्लेबिसाइट, हिंदी में इसे कह सकते हैं सलाहकारी जनमत। यानी एक तो है कि हर कानून को बनाते समय जनता से राय ली जा रही है, यहां पर राष्ट्रीय हित के मुद्दों पर जनता से राय ली जाती है, उसको हम प्लेबिसाइट बोलते हैं। तीसरा आता है इनिशिएट करना, यानी कि जनता स्वयं जाकर संसद में अपना विधेयक प्रस्तुत कर सकती है। आज अगर कानून बनाना है तो उसके लिए विधेयक प्रस्तुत किए जाते हैं, मंत्री करेगा तो सरकारी विधेयक, <clears throat> मंत्री के अलावा अन्य कोई भी प्रस्तुत करे तो उसे हम निजी विधेयक या प्राइवेट विधेयक कहते हैं। पब्लिक को ये अधिकार नहीं मिला है, संसद में पब्लिक दर्शक दीर्घा में बैठ सकती है। तो पहल करने का मतलब है कि देश की जनता स्वयं कानून बना सके। और चौथा आता है राइट टू रिकॉल, कि अपने चुने हुए प्रतिनिधियों को हम उनके ही समय सीमा से पहले उनके पद से हटा सकें, वापस बुला सकें। ये चारों पॉइंट जिस देश में होंगे उसे कहा जाएगा डायरेक्ट डेमोक्रेसी, और ये चारों जहां नहीं होंगे वो डायरेक्ट डेमोक्रेसी के रूप में नहीं आएगा, ना तो भारत में है ना ही अमेरिका में है। तो फिर ये बड़ा कंफ्यूजन पैदा कर दिया जाता है, बोल देते हैं आसानी से कि अमेरिका डायरेक्ट डेमोक्रेसी वाला देश है और भारत जो है इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी, जबकि अमेरिका भी इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी रखता है, भारत भी इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी रखता है। अमेरिका में प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, राष्ट्रपति या अध्यक्षात्मक, हमारे यहां पर संसदीय शासन प्रणाली। तो याद रखोगे अब इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी यानी इन चार तत्वों का न होना वो अप्रत्यक्ष लोकतंत्र होता है। लोकतंत्र का मतलब है जनता के चुने हुए प्रतिनिधियों द्वारा शासन, लेकिन ये चार पॉइंट नहीं है तो वो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र एक बड़े देश में पॉसिबल भी नहीं हो पाता है, है ना। <clears throat> अब <clears throat> आगे देखो, लोकतंत्र हो गया। वैसे ही प्रशासनिक व्यवस्था को या हम अपनी संवैधानिक व्यवस्था को दो भागों में बांटते हैं। एक जिसे कहा जाता है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और दूसरा जिसे कहा जाता है presidential form of government. Parliamentary का मतलब है संसदीय शासन प्रणाली और प्रेसिडेंशियल का मतलब हो जाता है अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली।
पार्लियामेंट्री में सारी सत्ता सब कुछ किसके पास होगा? संसद के पास होगा। और अध्यक्षात्मक में सारे अधिकार और सारी सत्ता किसके पास होगी? राष्ट्रपति के पास होगी। ब्रिटेन विश्व का सबसे पुराना संसदीय शासन प्रणाली वाला देश माना जाता है। ठीक है, एक और अंतर होता है संसदीय शासन प्रणाली में कि जो सरकार के तीन अंग अभी हमने देखे, कौन कौन से? एक जिसे कहा जाता है विधायिका, दूसरा जिसे कहा जा रहा है कार्यपालिका, और तीसरा जिसे कहा जा रहा है न्यायपालिका। इन तीनों में स्पष्ट रूप से विभाजन नहीं होता। भारत में भी संसदीय शासन प्रणाली है। विधायिका का मतलब हो गया संसद के सदस्य, कार्यपालिका का मतलब हो गया सरकार, और सरकार किसकी बनती है? जिसकी संसद में यानी लोकसभा में बहुमत होता है। तो जो मंत्री हैं वो संसद के भी सदस्य हो जाते हैं, इसलिए स्पष्ट रूप से हम लाइन नहीं खींच सकते। तो संसदीय शासन प्रणाली में इन तीनों अंगों में स्पष्ट विभाजन नहीं होता, लेकिन अध्यक्षात्मक में होता है। अमेरिका में जो वहाँ की संसद है वो अलग, वहाँ की जो सरकार है वो अलग, न्यायपालिका जो है वो अलग होती है। तो अध्यक्षात्मक में तीनों अंगों में स्पष्ट रूप से अंतर होता है। ठीक है, <clears throat> आगे बढ़ते हैं। ये संरचना के हिसाब से हम संविधान का या शासन प्रणाली का वर्गीकरण कर रहे थे। एक लोकतंत्र हो गया जिसमें प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष था, दूसरा संसदीय शासन प्रणाली और अध्यक्षात्मक। अध्यक्षात्मक का सबसे बड़ा सबसे पुराना उदाहरण अमेरिका में <clears throat> और संसदीय का ब्रिटेन में है। भारत ने संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया है। अब हम शक्तियां किसको मिली हुई हैं इसके हिसाब से भी विभाजन कर सकते हैं। तो शक्तियों की अगर हम बात करते हैं तो इसमें तीन प्रकार से वर्गीकरण करते हैं। एक जिसे कहा जाता है एकात्मक, यूनिटरी सिस्टम। एकात्मक का अर्थ यह हुआ कि समस्त जो शक्तियां हैं वो किसके पास हैं? एक किसी सरकार या एक किसी व्यक्ति के पास होती हैं, यानी सभी शक्तियां केंद्र सरकार अपने पास रखती है। ठीक है ना। प्रादेशिक जो इकाइयां बनाई जाएंगी वो प्रादेशिक इकाइयां केंद्र के सहयोगी के रूप में काम करती हैं, उनको अलग से कोई अधिकार नहीं दिए जाते हैं। ठीक है, जैसे अगर हम भारत का उदाहरण ले लें, भारत में एक तरफ केंद्र सरकार या इसे हम संघ सरकार कहते हैं, राज्यों में <coughs> राज्य सरकारें हैं।
लेकिन हमारी राज्य सरकार स्वतंत्र है, उसके चुनाव अलग होते हैं, उसका सीएम अलग है, उसके मिनिस्टर अलग हैं, राज्य सरकार कहाँ कानून बनाएगी वो टॉपिक भी अलग है ना। तो ये जो प्रादेशिक इकाइयां बनाई उनका विभाजन अलग है। लेकिन ब्रिटेन में अगर हम देखते हैं तो ब्रिटेन में केंद्र सरकार होती है और उनके प्रांतों की जो सरकारें हैं वो अलग नहीं होती हैं, वो तो केंद्र के सहयोगी के रूप में काम करती हैं। जैसे कि एक एसपी हो गया, दूसरा एएसपी, डीएसपी, टीआई, तो ये नीचे वाले जो हैं इनकी कोई अलग अपनी योजना नहीं होती है, ये इसके सहयोगी के रूप में ही तो कार्य करते हैं। तो एकात्मक व्यवस्था जहां सारी शक्तियां किसके पास हैं, एक केंद्र के पास होती हैं। प्रादेशिक इकाइयां हो सकती हैं, बनाई जाती हैं, लेकिन वो प्रादेशिक इकाइयां सहयोगी के रूप में बनाई जाती हैं, अलग से इनका कोई आइडेंटिटी नहीं होती है। ठीक है, अब ऐसी व्यवस्था वाले देशों में जो सिटीजनशिप होती है वो सामान्यतः एकल नागरिकता के रूप में जानी जाती है, सिंगल सिटीजनशिप। एकल नागरिकता से आशय है कि वो किसी भी राज्य में रहे लेकिन नागरिकता उसको अपने देश की ही लेनी पड़ती है, है ना। तो उदाहरण के रूप में हमें यूनाइटेड किंगडम या ब्रिटेन समझ में आता है, जो सबसे अच्छा उदाहरण माना जाता है एकात्मक का। दूसरी तरफ आती है जिसे हम संघीय व्यवस्था या फेडरल सिस्टम के नाम से जानते हैं। यहाँ पर शक्तियों का विभाजन स्पष्ट रूप से कर दिया जाता है। केंद्र की शक्तियां अलग, कि आप इन इन क्षेत्रों में कार्य कर सकते हो, इन विषयों पर कानून बना सकते हो, और राज्य के शक्तियां अलग, उनको भी अलग बता दिया जाता है। अब केंद्र और राज्य दोनों अलग-अलग क्षेत्र में काम करते हैं, तो इसलिए किसी भी प्रकार का कोई टकराव ना हो, विवाद ना हो, तो फिर लिखित में कोई समझौता होना चाहिए, और वो लिखित वाला समझौता ही एक तरीके से लिखित संविधान के रूप में सामने आता है। तो जहां पर भी आपको संघीय शासन व्यवस्था दिखाई देगी उस देश में रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होगा, ये कंपलसरी है, क्योंकि मौखिक रूप से तो फिर समस्याएं आएंगी ना। ऐसे देशों में सामान्यतः दोहरी नागरिकता होती है। डुअल सिटीजनशिप का अर्थ यह है कि एक तरफ आपको देश की नागरिकता भी लेनी पड़ेगी और उस राज्य की नागरिकता भी लेनी पड़ेगी। ऐसे राज्यों में, ऐसे देशों में न्यायपालिका भी दोहरी होती है। एक तरफ संघीय अदालतें काम करती हैं जो संघ से संबंधित मुकदमों की सुनवाई करेगी, और दूसरी तरफ राज्य की अदालतें काम करती हैं जो राज्य से संबंधित मामलों की सुनवाई करेगी। <clears throat> यहाँ राज्य की अदालतों के खिलाफ संघ में अपील नहीं होती है। हमारे देश की जो अदालत का सिस्टम है वो अलग है कि जैसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट बने हैं, उनके फैसलों के खिलाफ हम हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं और उसके फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। लेकिन अमेरिका में यानी अगर कोई पूर्ण रूप से संघीय व्यवस्था है तो ये नहीं अपनाया जा सकता।
ठीक, वहां संघीय न्यायालय अलग है, अलग-अलग राज्यों के हाई कोर्ट अलग बने हुए। तो इसका सबसे अच्छा और सच्चा उदाहरण यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, संयुक्त राज्य अमेरिका है। फिर दोनों को मिला दो, कुछ गुण इसके ले लो, कुछ गुण इसके ले लो, तो व्यवस्था जो बनती है उसे कहते हैं क्वासी फेडरल, अर्ध संघात्मक, यानी इसमें एकात्मक और संघात्मक दोनों के गुण पाए जाते हैं और इसमें भारत फिट हो जाता है <clears throat> क्योंकि भारत में संघ भी है, एकात्मक भी है और विभाजन भी है। तो भारत ने क्या किया है कि संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया संरचना के रूप में। अगर हम भारतीय संविधान या भारतीय व्यवस्था को देखें तो इसकी प्रकृति, प्रकृति का मतलब होता है नेचर, यानी स्वभाव कैसा है, तो स्वभाव तो एकात्मक है, यानी केंद्र के पास अधिक शक्तियां। इसके बाद ये याद कर लेना क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आए गए, तो भारतीय संविधान की प्रकृति एकात्मक लेकिन संरचना संघात्मक बनाई गई। डॉक्टर बी आर अंबेडकर कहते हैं कि भारतीय संविधान पूर्ण रूप से संघात्मक है, ठीक है, <clears throat> लेकिन वास्तविकता में भारतीय संविधान अर्ध संघात्मक। इससे जुड़े क्वेश्चन आ जाते हैं। मान लो ऑप्शन नंबर ए लिखा हो कि भारतीय संविधान पूर्ण रूप से संघात्मक है, ऑप्शन बी लिखा हो कि यह अर्ध संघात्मक यानी क्वासी फेडरल है, सी लिखा हो <clears throat> एकात्मक, सॉरी संघात्मक होते हुए एकात्मक की ओर झुका हुआ, डी लिख देते हैं इनमें से कोई भी नहीं। तो अब आपका उत्तर क्या हो जाएगा? पूर्ण संघात्मक है, अर्ध संघात्मक है, या संघात्मक होते हुए एकात्मक की ओर झुका हुआ है, या इनमें से कोई भी नहीं। भारतीय संविधान सी यहां पर हो जाएगा, अर्ध संघात्मक लगाएंगे तो गलत हो जाएगा क्योंकि संघात्मक है संरचना पूरी की पूरी, संसद, केंद्र, संघ सूची, राज्य, अलग-अलग विधानमंडल, राज्य सूची, लेकिन आपातकाल लगा दो या केंद्र के निर्देश राज्य को मानने पड़ते हैं, केंद्र कभी भी अपने सेंट्रल फोर्सेस को राज्य में भेज सकता है, राज्यपाल का पद हो गया, तो ये सब बातें क्या बताती हैं, ये विभाजन नहीं एकात्मक की ओर लेकर जाती हैं। ठीक है, गुड। आगे देखो, संविधान लिखित भी होते हैं और दूसरे अलिखित भी होते हैं। लिखित संविधान विश्व में सबसे पुराना अमेरिका में है और विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान आपके देश का है।
क्लियर है ये बात? ब्रिटेन का संविधान विश्व का सबसे पुराना माना जाता है, मगर वह अलिखित संविधान की श्रेणी में रखा जाता है। अमेरिका को क्या कहा जाता है कि यहाँ न्यायिक सर्वोच्चता के सिद्धांत का पालन करते हैं। न्यायिक सर्वोच्चता यानी सुप्रीमेसी ऑफ जुडिशियरी। यहाँ संसद कानून बनाएगी तो उस कानून की जो यूटिलिटी है यानी उस कानून की उपयोगिता है वो चेक करेगा न्यायालय। और किस आधार पर चेक करेगा, इसका उद्देश्य क्या है एक, <clears throat> दूसरा इसकी प्रक्रिया क्या है। कानून बनाने के लिए आप निश्चित प्रक्रिया का पालन करेंगे ना, तो आपने ठीक प्रक्रिया का पालन किया है या नहीं, और दूसरा कानून बनाया है तो वास्तव में इसका उद्देश्य क्या है, जनता के हित में है या जनता के खिलाफ है, दोनों चीजें चेक करता है अमेरिका का न्यायालय। अब भारत का न्यायालय क्या करता है, तो भारत का न्यायालय उद्देश्य को चेक नहीं कर सकता, वो सिर्फ प्रक्रिया को चेक करते हैं। जैसे मैं आपको एक उदाहरण देता हूं, मध्य प्रदेश में <clears throat> OBC को संविधान के तहत 14% आरक्षण प्रदान किया गया। आगे आने वाली जो सरकार थी उसने इस आरक्षण की सीमा को बढ़ाकर 27% कर दिया। विधानसभा में भी वो एक प्रस्ताव लेकर आ गए, उसके द्वारा भी 27% किया, लेकिन हाई कोर्ट ने इस पर रोक लगा रखी है अभी तक। तो हाई कोर्ट किस आधार पर रोक लगा रहा है, वो उद्देश्य के आधार पर नहीं लगा रहा है। वो ये कहता है कि चूंकि संविधान में ये प्रक्रिया है, ये लिखा है कि किसी भी प्रकार का आरक्षण 50% की सीमा से ज्यादा नहीं हो सकता। अगर आप ये 27% कर देते हो, 10% ईडब्ल्यूएस को भी जोड़ दें तो आरक्षण की सीमा 73% हो जाती है। कृषि कानून संसद ने बनाए, कृषि कानून जो संसद ने बनाए, हालांकि सरकार ने ही उसको वापस विड्रॉल कर लिया, सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया गया। सुप्रीम कोर्ट उन कृषि कानूनों के उद्देश्यों को चेक नहीं कर सकता, वो सिर्फ प्रक्रिया की जांच कर सकते हैं कि कानून बनाने के लिए जो प्रक्रिया अपनाई जाती है कि विधेयक प्रस्तुत किया, दोनों हाउस में गया, चर्चा हुई, संशोधन हुआ, फिर पास वोटिंग हुई, वो किया गया या ऐसी मनमानी कर ली गई। तो अमेरिका में न्यायिक सर्वोच्चता यानी सुप्रीमेसी ऑफ जुडिशरी को मानते हैं, और हमारे देश में क्या कहा जाता है, संविधान की सर्वोच्चता को। कोई कानून अगर इनवैलिड किया गया है तो संविधान में उसके लिए प्रावधान नहीं था, इसलिए इनवैलिड किया गया है। आगे पढ़ेंगे संविधान संशोधन को लेकर के। भारतीय संविधान कैबिनेट मिशन की सिफारिश पर संविधान सभा के द्वारा बनाया गया। इस संविधान सभा के जो सदस्य थे तीन सौ नवासी थे। कैबिनेट मिशन में ये अध्यक्ष थे पैथिक लॉरेंस, दो ये सदस्य थे। कहा संविधान सभा ने कि हम एक लाख की आबादी पर एक व्यक्ति को चुनेंगे, संविधान सभा के लिए कोशिश करेंगे। डायरेक्ट इलेक्शन नहीं हुआ था, यानी हमारे इस संविधान पर आरोप लगाए जाते हैं या इसकी आलोचना की जाती है, उसमें एक ये भी आधार है कि भारत का संविधान भारतीयों की इच्छा के अनुसार बना ही नहीं। क्यों? अंग्रेजों ने सिफारिश की थी, कैबिनेट मिशन ने सिफारिश की थी, तो कैबिनेट मिशन की सिफारिश के हिसाब से बना। फिर भारतीयों को इसमें लिया नहीं गया। जो एक लाख की आबादी पर एक सीट दी गई तो वो एक सीट किस आधार पर दी गई? क्या उसमें ऐसा कहा गया कि कोई भी व्यक्ति चुनाव लड़ सकता है? कुछ भी नहीं किया गया। फिर यह भी कहा जाता है कि भारतीय संविधान में भारतीयता कम देखी जाती है, औपनिवेशिक माहौल ज़्यादा है कि जो अंग्रेजों ने कानून बनाए थे वही कानून आपने रख दिए, अन्य कानून लेकर आए तो दुनिया भर के साठ देशों का अध्ययन करके वहां से लेकर आए। आलोचना में ये पॉइंट आते हैं, लेकिन ओवरऑल अगर हम सोचें थोड़ा सा कि भारत का संविधान वास्तव में कितना मजबूत या कितना कमजोर है, तो लगता है कि नहीं, काफ़ी हद तक उसने ठीक कार्य किया हुआ है। 1950 में लागू होने के बाद से लेकर 2023 तक, दूसरी तरफ उसी समय हमारे से अलग होने वाला पाकिस्तान आज आटे के लिए भी सड़कों पर झगड़े करता हुआ दिखाई देता है, तो लगता है कि नहीं, काफ़ी हद तक ठीक है। नेक्स्ट, अब समझो तीन सौ नवासी सदस्य में से 385 प्लस चार, तो चार ये सदस्य कौन थे? ये ब्रिटिश कमिश्नरी से आने वाले सदस्य थे। मुस्लिम लीग को इसमें सिर्फ तिहत्तर सीटें मिली तो उसने संविधान सभा से वॉकआउट कर दिया कि हमें तो अलग पाकिस्तान चाहिए। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस की घोषणा के हिसाब से पृथक पाकिस्तान की मांग मान ली गई, तो इस संविधान सभा का पुनर्विभाजन हुआ और पाकिस्तान के सदस्यों को अलग किया गया, मुस्लिम लीग के सदस्यों को अलग किया गया, तो सदस्य संख्या घट करके टू डबल नाइन रह जाती है। ठीक, अब पहली मीटिंग हम पहले ही पढ़ चुके, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा अस्थायी अध्यक्ष बने। दूसरी मीटिंग ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हैं स्थायी अध्यक्ष बने। अब ये संविधान सभा <clears throat> काम करती है दो, एक तो संविधान बनाएगी और दूसरा देश भी चलाएगी। चूंकि हमारे पास अब सत्ता आ चुकी है, तो अब हमें ही सरकार चलानी है, तो संविधान सभा एक संसद के रूप में भी काम करती है। लेकिन संसद पूर्ण रूप से नहीं हुई, क्योंकि संसद के सदस्य तो तब आएंगे जब चुनाव होगा, और चुनाव तब होगा जब संविधान बन जाएगा। अभी तक संविधान नहीं बना है, इसलिए इसे हम अंतरिम शब्द जोड़ करके कहते हैं कि अंतरिम संसद के रूप में काम करती थी, इंटरिम पार्लियामेंट। अंतरिम का मतलब है स्थायी व्यवस्था होने तक जो व्यवस्था बनाई है। दोहरे कार्य करती है, तो इसका मतलब जब ये संविधान बनाएगी तब इसके चेयरमैन होंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और जब देश चलाने के लिए कानून, तब इसकी अध्यक्षता करेंगे जीवी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर, यही लोकसभा के पहले अध्यक्ष। ठीक है, नेहरू जी ने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया 13 दिसंबर 1946 को, 19 दिसंबर तक इस पर चर्चा चली और संविधान सभा ने इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया 22 जनवरी 1947 को। हमारे देश के संविधान को बनाने में कुल समय 2 साल 11 महीने 18 दिन का लगा, और 12 दिन हो जाते तो ठीक 3 साल हो जाते, यानी लगभग 3 साल का समय लेने के बाद फिर संविधान बनाया, तो स्वाभाविक है बड़ा तो बनेगा ही। अमेरिका का संविधान मात्र 7 आर्टिकल 2 दिन में बना के रख दिया गया, विश्व की सुपर पावर बन गया। हम अभी भी विकासशील और गरीबी से जूझने वाले देश बने हुए हैं। संविधान को जिस ढंग से राजनेताओं ने और वकीलों ने तोड़ा और मरोड़ा है, उतना किसी ने नहीं किया। तो हमारे संविधानों को, हमारे संविधान को वकीलों का स्वर्ग भी कहते हैं। कारण क्या था कि ये 299 जो सदस्य थे अधिकांश वकील थे। तो वकील तो समझ लो हर बात पे अपील दलील करेगा, तो जो बात सीधे सीधे कही गई है उसमें कुछ ना कुछ किंतु परंतु जोड़ के उसके अर्थ को बेकार व्यर्थ कर दिया गया है। खैर, अब संविधान बनकर तैयार हो गया, रेडी हो गया 26 ऑफ नवंबर 1949 को, लागू किया गया 26 जनवरी 50 को। ऐसा इसलिए कि हमारा प्रतीकात्मक स्वतंत्रता दिवस 26 जनवरी को मनाया गया था, तो उस दिन की याद में इसको रोक लिया गया था। अब आलोचना वाला पॉइंट जो है वो मुख्य परीक्षा से संबंधित होता है, प्री से नहीं होता। ऑब्जेक्टिव में आलोचना को लेकर के हम नहीं बात करते हैं। आते हैं भारतीय संविधान की प्रमुख बातों पर। <clears throat> इस संविधान में अलग-अलग देशों से कुछ प्रमुख प्रावधान लिए गए, तो एक क्वेश्चन बन सकता है कि किस देश से कौन सा प्रावधान लिया गया। सबसे ज़्यादा जो चीज़ें ली गई हैं वो ब्रिटेन के संविधान से ली गई हैं, जिसमें संसदीय शासन प्रणाली आती है।
संविधान सभा जब विचार विमर्श कर रही थी तो उस पर ऑब्जेक्शन लगा कि जब हम ब्रिटिशर्स को यहाँ से हटाना चाहते हैं, खदेड़ना चाहते हैं, तो उनकी व्यवस्था को क्यों लागू कर रहे हो? इसकी जगह आप अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली को क्यों स्वीकार नहीं कर रहे हैं? प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट रख लो। तो संविधान सभा के सदस्यों ने इसका आंसर दिया था कि ये जो संसदीय शासन प्रणाली है इसको सीखने में हमें 250-300 साल लगे, अगर हम नई व्यवस्था रखेंगे तो फिर हमें अत्यधिक समय लगेगा। ये उनका अपना पर्सपेक्टिव था। हो सकता है वो भरोसा नहीं कर पा रहे हों जनता के ऊपर कि लोग इस नए प्रारूप को समझ पाएंगे, उस समय के हिसाब से जैसा उन्होंने देखा समझा वो किया। तो संसदीय शासन प्रणाली। फिर मंत्री परिषद का सामूहिक उत्तरदायित्व, collective responsibility of council of minister. इसका अर्थ ये होता है कि लोकसभा की अगर हम बात करें, लोकसभा में अगर किसी मंत्री के विरुद्ध कोई प्रस्ताव पास हो जाए या कोई मंत्री विधेयक प्रस्तुत करे और वह विधेयक पास ना हो, तो सिर्फ उस मंत्री को रिजाइन नहीं करना होता, पूरी की पूरी मंत्री परिषद को रिजाइन करना पड़ता है। यानी सामूहिक रूप से उस एक मंत्री के कार्यों के लिए भी सारे मंत्री उत्तरदायी होते हैं। ठीक है। राष्ट्रपति का औपचारिक रूप से प्रमुख होना, हमने सिस्टम ब्रिटेन से लिया, ब्रिटेन में राष्ट्रपति होता ही नहीं है। राष्ट्रपति का पद नाम अमेरिका से लिया, लेकिन उसको अधिकार अमेरिका के राष्ट्रपति जैसे नहीं दिए, तो औपचारिक रूप से बस प्रमुख होना, ये ब्रिटेन से लिया। जैसे कई घरों में देखा ना कि मुखिया कौन है, पापा, चलती किसकी है, मम्मी। तो औपचारिक रूप से मुखिया तो पापा है, काम सारे, तो ये समझ लो। वास्तविक शक्तियां, रियल पावर किसके पास है, मंत्री परिषद में। कहा गया है कि संसदीय शासन प्रणाली है, संसद में सत्ता होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। संसद में, लोकसभा में जिसके पास बहुमत हो, जिसके पास बहुमत हो वो बनेगा मंत्री। तो मंत्री परिषद जो चाहेगी वो करेगी ना, तो रियल में शक्तियां मंत्री परिषद के पास होती हैं। ये प्रावधान भी ब्रिटेन से लिया गया। विधि निर्माण की प्रक्रिया, कानून कैसे बनेगा, तो विधेयक प्रस्तुत करेंगे, चर्चा होगी, ये सब ब्रिटेन में होता था, वो हमने अपने देश में भी रख लिया। लोकसभा में स्पीकर का पद, ये भी ब्रिटेन से लिया गया है ना। एकल नागरिकता का सिद्धांत, आज आप मध्य प्रदेश के निवासी हो, चाहे यूपी के हो, चाहे हरियाणा के या सिक्किम के, लेकिन नागरिकता आपकी भारतीय ही रहती है। तो एकल नागरिकता के प्रावधान को हमने ब्रिटेन से लिया। सांसदों को मिलने वाले स्पेशल प्रिविलेज, जिन्हें हम विशेषाधिकार कहते हैं, सांसदों को विशेषाधिकार है। अभी आप लोग देख रहे होंगे कि मिस्टर अरविंद केजरीवाल विधानसभा में पीएम मोदी के खिलाफ ऐसे अपशब्दों का प्रयोग करते हैं कि अगर आप उन शब्दों को बोलेंगे तो आपके खिलाफ मानहानि का केस आसानी से किया जा सकता है, लेकिन इनके खिलाफ नहीं हुआ। जबकि यही केजरीवाल जी पहले जब एजेंडा चलाते थे तो इनके ऊपर अनेक मानहानि के केस हुए थे, तो सारे केसों में इन्होंने माफी लिखित में मांगी सभी से, चाहे अरुण जेटली से हो चाहे नितिन गडकरी हो। लेकिन आज की स्थिति में ये विधानसभा में जो बोल के गए इनके खिलाफ कोई केस नहीं हुआ कहीं। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि विधानसभा की चार दीवारी के अंदर या संसद की चार दीवारी के अंदर कोई भी सदस्य कुछ भी कहने की स्वतंत्रता रखता है, कुछ भी, तो ये इस आधार पर बच जाते हैं। तो सांसदों को विशेष अधिकार में एक विशेष अधिकार ये भी है, अन्य भी होते हैं कि अधिवेशन के पहले गिरफ्तार नहीं कर सकते बिना उसके, तो वो सब आगे आ जाएगा। तो ब्रिटेन से लिए गए प्रमुख प्रावधान अब अमेरिका से, यूएसए से, जो संघीय शासन प्रणाली, चूंकि ब्रिटेन में तो एकात्मक प्रणाली है तो संघीय शासन प्रणाली नहीं थी, तो ये अमेरिका से ली गई। संविधान की सुप्रीमेसी, सर्वोच्चता, ये प्रोविजन भी लगभग लगभग अमेरिका से लिया गया, पूरा तो नहीं बोलेंगे, लगभग। स्वतंत्र न्यायपालिका, न्यायपालिका अलग है, स्वतंत्र है, इंडिपेंडेंट है, तो ये प्रावधान भी अमेरिका से लिया गया। न्यायिक पुनरावलोकन, सुप्रीम कोर्ट अपने ही डिसीजन का फिर से रिव्यू कर सकता है, ये वाले प्रावधान। फंडामेंटल राइट किसी भी देश में संविधान में रखे गए हों, अमेरिका से ही लिए गए। राष्ट्रपति का पदनाम अमेरिका से लिया गया। राष्ट्रपति को कैसे उसके कार्यकाल से पहले हटा सकते हैं, तो महाभियोग की प्रक्रिया, इंपीचमेंट प्रोसेस, ये भी अमेरिका से लिया गया। संविधान को संशोधित करने का अधिकार संसद को मिला हुआ है, लेकिन कुछ प्रावधानों में संसद के साथ-साथ राज्यों की सहमति भी चाहिए, तो ये वाला जो प्रोविजन है ये भी अमेरिका से लिया गया। आयरलैंड यहां से लिए गए हैं DPSP, directive principle of state policies, नीति निर्देशक तत्व। राज्यसभा में सदस्यों का मनोनयन है ना, बारह सदस्यों का मनोनयन होता है ना, वो प्रोविजन भी आयरलैंड से लिया गया। कनाडा से जो चीजें ली तो संघीय व्यवस्था, अभी हमने पढ़ा अमेरिका से भी ली संघीय व्यवस्था, दूसरी तरफ आप बता रहे हो कि कनाडा से भी ली, ये क्या खिचड़ी बना रहे हो? तो खिचड़ी नहीं है, संघीय व्यवस्था मूल रूप से अमेरिका से आई, लेकिन अमेरिका की संघीय व्यवस्था और कनाडा की संघीय व्यवस्था में अंतर है। अंतर कैसा कि अमेरिका जो है पचास राज्यों से मिलकर बनने वाला संघ है, उनके बीच में संधि हुई उस संधि को कभी भी तोड़ करके वो राज्य अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर सकते हैं। हमारे देश में ऐसा नहीं है। हम राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जो भारत के साथ हैं वो कभी भी स्वतंत्र नहीं हो सकते। तो ये कनाडा के जैसा फॉर्मेट है। केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का विभाजन किया गया, तो ये भी कनाडा के संविधान से लिया गया। ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है कॉन्करेंट लिस्ट, समवर्ती सूची। यह सूची वो होती है कि जिसमें दिए गए टॉपिक पर कानून बनाने का अधिकार संघ के और राज्य दोनों को प्राप्त होता है। जापान से जो लिया गया, ये PSC का पसंदीदा क्वेश्चन है, तो आर्टिकल 21 संबंधी प्रावधान, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता संबंधी प्रावधान। दक्षिण अफ्रीका से संविधान संशोधन करने की प्रक्रिया ली गई। पूर्व सोवियत संघ से मौलिक कर्तव्य लिए गए, फंडामेंटल ड्यूटीज। जर्मनी से हमने आपातकालीन प्रावधान, वाइमर कॉन्स्टिट्यूशन वहां का था, उससे हमने इमरजेंसी प्रोविजन दिए। आप नाम लो किसी भी संविधान की किसी बात का तो वो किसी देश से ही ली गई है। कुछ चीजें हैं जो मौलिक मानी जाती हैं। अब आते हैं प्रमुख देशों से जो चीजें ली गई उसके साथ संविधान सभा में जब संविधान बनाने का कार्य शुरू हुआ तो कुछ समिति प्रणाली को अपनाया गया, यानी कार्यों को बांट दिया, छोटी छोटी समितियां बना दी गई, जिसमें प्रमुख समिति है ड्राफ्ट कमेटी, प्रारूप समिति। ये प्रारूप समिति सबसे महत्वपूर्ण मानी गई क्योंकि अगर हम कोई बिल्डिंग बनाते हैं तो आर्किटेक्चर फाउंडेशन के हिसाब से ही तो काम होता है, तो संविधान जो हम बना रहे थे तो उसका ये आर्किटेक्चर था। इसमें सात सदस्य थे टोटल, डॉक्टर बी आर अंबेडकर इसके अध्यक्ष। सदस्यों में N Gopala Swami Ayyangar, Alladi Krishna Swami Ayyar, K M Munshi, S M Saadulla, N Madhavrao, T T Krishnamachari. दो सदस्य मूल रूप से इसमें नहीं थे, ये बी एल मित्रा के स्थान पर लाए गए और ये डी पी खेतान के स्थान पर लाए गए। तो टोटल सदस्य थे सात। फिर आती है संघ शक्ति समिति, यानी केंद्र को क्या-क्या शक्तियां मिलेंगी। इस कमेटी के चेयरपर्सन बनाए गए मिस्टर जवाहरलाल नेहरू। फिर आता है संघीय संविधान समिति, यानी संघ को क्या-क्या प्रावधान होंगे वो सारा संवैधानिक जो चीजें थी उसके अध्यक्ष भी यही बनाए गए। प्रांतीय संविधान समिति, प्रोविंशियल के राज्यों को क्या मिलेगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल बनाए गए। अल्पसंख्यक और मौलिक अधिकार समिति के अध्यक्ष भी सरदार वल्लभ भाई पटेल थे।
<clears throat> झंडा समिति आचार्य जी वी कृपलानी, सलाहकार संवैधानिक वी एन राव थे। ठीक है, ये प्रमुख समितियां। अब हम उस समय जो मूल संविधान बना और आज जो संविधान में परिवर्तन है उसकी तुलना कर सकते हैं। जब मूल संविधान था तो उसमें एक प्रस्तावना होती थी, प्रियम्बल। आज भी प्रस्तावना है, लेकिन तीन नए शब्दों को जोड़ने के बाद, यानी इसमें एक नया शब्द ऐड किया गया है समाजवादी, दूसरा है पंथ निरपेक्ष जिसे सेक्युलर कह देते हैं, और तीसरा शब्द है और अखंडता। तो ये तीन नए शब्द प्रियम्बल में बयालीसवें संशोधन 1976 के द्वारा ऐड किए जा चुके हैं। पहले संविधान में भाग टोटल थे 22, अब 25 कह देते हैं। यदि हम इनको भी नया पार्ट माने तो फोर ए को नया मान लें, नाइन ए को नया मान लें और फोर्टीन ए को मान लें तो संविधान में कुल अनुच्छेद आर्टिकल 395 थे। आज ये कहा जाता है कि साढ़े चार सौ के लगभग आर्टिकल हैं, वो भी तब यदि हम उनके सब आर्टिकल को एक नया आर्टिकल मान लें। यानी आप साढ़े चार सौ आर्टिकल पढ़ते हैं, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं कि 396 या 397 नाम से कोई आर्टिकल होगा, कोई नहीं। अनुसूचियां शेड्यूल जो थी मूल संविधान में 8 थी, आज इनकी संख्या बढ़कर के 12 हो गई है। ठीक, ये हो जाता है। अब आगे हम पढ़ेंगे संविधान की प्रस्तावना। प्रस्तावना का अर्थ समझेंगे, उसके अंदर आए आने वाले जो शब्द हैं उनको भी देखेंगे और फिर चलेंगे किस पर, <clears throat> मौलिक अधिकार, संविधान की विशेषताएं क्या सब बातें हैं। तो इतना यानी कल का और आज का दोनों का मिला करके आप तभी सोएंगे जब ये याद हो जाएंगे पांडे जी विशेषकर, अन्यथा पछताना ही आपके हाथ में बचेगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं। ठीक, आपके साथ साथ ये सुनील यादव, राजवीर सिंह, ये लोग भी देख रहे हैं। तो एक ब्रेक पाँच सात मिनट का, उसके बाद नेक्स्ट।